Hello students, we are discussing in this session exercise 9H question number 12. हाँ, एक बात का ध्यान रखना, question number 12 में जो पैरामेट्रिक इक्वेशन दिए हैं तो आपकी बुक में यहाँ पाई बाई थ्री लिखा है, पाई बाई थ्री से आंसर आपका नहीं आएगा, ठीक है। आप करेक्शन कर लीजिए, थीटा की जगह pi by two value put करना है। डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, सबसे पहले हम थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, जो करते चले आए हैं। डी वाई डी एक्स आएगा हमारा, डी वाई डी एक्स आने के बाद उसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में और फिर वैल्यू पुट कर दी जाएगी थीटा की जगह पाई अपॉन टू और आपका आंसर आ जाएगा। ध्यान रखना पाई बाई टू करेक्शन करने के बाद। ओके, चलिए ऑन डिफ्रेंशिएटिंग, ठीक है, चलिए तो हमें d y over d x निकालना है सबसे पहले, तो हम इसे लिखेंगे d y over d theta, d x over d theta. तो d upon d theta, y की वैल्यू है हमारी a one minus cos theta और d अपॉन डी थीटा और x की वैल्यू है ए थीटा और साइन थीटा। ओके, आप इसका थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट अलग कर सकते हैं, इसका अलग कर सकते हैं, उसके बाद डिवाइड दे लो। मैं एक साथ डिवाइड दे के कर रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नंबर बिल्कुल नहीं कर सकती। चलिए, हाँ, इसको डिफ्रेंशिएट किया, ए वन का जीरो कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा हो जाएगा, तो ये प्लस साइन थीटा हो जाएगा, और यहाँ ए थीटा का वन साइन थीटा का कॉस थीटा, ए से ए कैंसिल आउट कर दीजिए, तो ये आपका डी वाई डी एक्स आ गया। अब हम इसे डायरेक्ट ही डिफ्रेंशिएट करेंगे कोसेंट रूल वगैरह लगा के, इसमें ट्रिग्नोमेट्री मत लगाओ, लगाना हो लगा दो, चलो आप डायरेक्ट करो, कोई दिक्कत नहीं है। On differentiating with respect to x, तो जब भी आपका डी वाई डी एक्स आ जाए तो डिफ्रेंशिएट करना है एक्स के रेस्पेक्ट में थीटा का, ठीक है। तो d two y d x square, भाग विधि लगा रहे हैं यहाँ पर, नीचे वाले माने हर का वर्ग, ठीक है, हर जैसा का जैसा, हर माने डिनोमिनेटर जैसा का जैसा, मतलब डिनोमिनेटर का स्क्वायर डिनोमिनेटर जैसा जैसा, डिफरेंशिएट न्यूमरेटर का, हिंदी में बोलें तो हर का वर्ग हर जैसा का जैसा, फिर अंश का अवकलन साइन थीटा का अवकलन कॉस थीटा, फिर साइन थीटा जैसा का जैसा मतलब न्यूमरेटर जैसा का जैसा, अंश जैसा का जैसा, डिफ्रेंशिएट करेंगे हर का तो वन का जीरो, कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा। ओके, अब हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में, तो हमने साइन थीटा का डिफ्रेंशिएशन कॉस थीटा लिखा तो d theta upon d x और आएगा, तो सबका common d theta upon d x यहाँ लिख दीजिए। ओके, चलिए आगे सॉल्व करते हैं। ये ब्रैकेट ओपन कर दो, कॉस थीटा, हम्म, या एक काम करो, क्या ये one upon one plus cos theta का होल स्क्वायर ऐसे रखिए, बिल्कुल सिंपल वे में कैलकुलेशन हो जाती है। यहाँ ब्रैकेट ओपन कर रहे हैं तो कॉस थीटा, कॉस थीटा का इंटू कॉस थीटा से करेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा और ये प्लस का साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। और d theta upon d x की वैल्यू देखो यहाँ से निकलेगी, ये d x upon d theta है, कितना है ए, यहाँ डिफ्रेंशिएट करके a one plus cos theta, तो इसका उल्टा कर देंगे, माने यहाँ डिवाइड में लिख देंगे वन के डिवाइड में a one plus cos theta, तो ये वैल्यू हो जाएगी d theta upon d x की। हालांकि साइड से शो कर सकते हो, ठीक है, शो कर दो। मैंने लिखा d theta upon d x की वैल्यू रखी है हमने one upon a one plus cos theta. भाई d x upon d theta, d x upon d theta कितना आएगा, a one plus cos theta, तो d theta upon d x माने इसका उल्टा रेसिप्रोकल ये आ जाएगा, ठीक है, ये वैल्यू रख दी। Cos square theta sine square theta की वैल्यू वन हो गई, तो यहाँ सॉल्व कर देता हूँ मैं d two by d x square, ये ये तो बाहर चल ही रहा है और ऊपर बच रहा है कितना, cos square theta sine square theta कितना वन, यानी वन प्लस कॉस थीटा और वन प्लस कॉस थीटा का स्क्वायर, ओके, और ये वैल्यू जो हमने d theta upon d x की वैल्यू लिखी है one plus cos theta, okay. चलिए, तो आप देख रहे हैं कि d two by d x square completely cancel out होकर ये एक फैक्टर ये कैंसिल हो गया है ना, ये तो बचा क्या, One plus cos theta, okay, और ऊपर भी sine square theta cos square theta one plus cos theta, ये कैंसिल आउट हो गया, बस ये बच रहा है ये ए और वन प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। अब इसमें वैल्यू पुट करना है, थीटा की जगह कितना, पाई अपॉन टू, यहाँ करेक्शन किया हुआ है, ठीक है। तो d two y d x square, क्योंकि बुक में पाई बाई थ्री छपा है, उस बुक में, आपकी बुक में पाई बाई थ्री लिखा है, सिक्सटी डिग्री लिखा है, उसकी जगह नाइन्टी डिग्री रखना है, तब आपका आंसर शीट से आंसर मिलेगा। चलिए वैल्यू पुट करो, a one plus cos ninety degree माने पाई बाई टू माने नाइन्टी डिग्री, ओके, और स्क्वायर, कॉस नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, जीरो, ये स्क्वायर माने वन अपॉन ए। तो ये है हमारा final answer d two y d x square का one upon a at theta equal to pi by two पर। ये है हमारा final answer, okay. Twelve parametrics equation ये दी है, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरह ही सॉल्व करना है, ठीक है। अब हम सॉल्व करते हैं, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट मेथड से। देखो now d y d x find करना है, तो हम इसे लिख दें d y over d t और d x over d t. तो यहाँ से t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, y की वैल्यू है कितनी, a sine t minus t cos t upon d upon d t, किसका, x का differentiation cos t plus t sine t. Differentiation कोई खास कठिन नहीं है इसका, ठीक है। डी बाई डी एक्स अब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। देखो ए साइन टी का cos t minus t cos t में प्रोडक्ट रूल लगेगा, तो टी का करेंगे तो वन हो जाएगा कॉस टी, फिर माइनस टी, और कॉस टी का करेंगे तो माइनस के साइन टी, ओके, ये अपॉन ए। तो टी कॉस टी में हमने प्रोडक्ट रूल अप्लाई किया है। इसी तरह से टी साइन टी में भी प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, तो पहले कॉस टी का minus sine t plus t का डिफ्रेंशिएशन वन, तो ये बचेगा साइन टी, फिर प्लस टी साइन टी का कॉस टी, ठीक है। चलिए ए से कैंसिल आउट ऑफ कर सकते हैं आप, तो कॉस टी से कॉस टी कैंसिल कर दो, यहाँ साइन टी से साइन टी कैंसिल कर दिया, तो ये बचा ऊपर कितना, t sine t अंश में बचा और हर में बच रहा है टी कॉस टी, टी से टी कैंसिल हो गया। फाइनली हमारा d by d x differential coefficient of first order tan t निकल के आया। इसको इक्वेशन वन दे दीजिए। Now differentiating with respect to x of t का, तो डी बाई डी एक्स जैसे ही मिल जाए आपको डिफरेंशियल कोफिशिएंट सेकंड ऑर्डर निकालना है तो एक्स के रेस्पेक्ट में ही डिफरेंशिएट करिए, तो ये हो जाएगा d two by d x square tan t का सेक स्क्वायर टी और टी का d t upon d x. Okay, respect में करना है तो d t upon d x. अब यहाँ वैल्यू रख दो तो सेक स्क्वायर टी, अब d t upon d x देखना यहाँ से हमने d x upon d t निकाला है, यहाँ कितना ए टी कॉस टी, तो यहाँ कितना रखेंगे a t cos t. Okay, तो ये डिवाइड में है तो डिवाइड में ही रहने दो, क्योंकि हमें d t upon d x रखना है, जबकि यहाँ हमने d x upon d t निकाला था। ठीक है, चलिए तो ये आगे सॉल्व कर लेंगे तो ये आया वन अपॉन ए टी और कॉस या ऊपर ले जाओ सेक क्यू टी, ठीक है, ओके, सेक स्क्वायर टी और ये कॉस टी ऊपर जाके सेक टी बन जाएगा तो सेक क्यू टी हो गया। अब वैल्यू इसमें पुट कर दो कितना d two by d x square और यहाँ टी की जगह pi by four value put कर दो, तो वन अपॉन ए टी की जगह रख दो पाई अपॉन फोर और ये रख दो सेक पाई अपॉन फोर का होल पावर थ्री, तो ये फोर अपॉन पाई ए और ये हो जाएगा रूट टू की पावर थ्री। फाइनली आंसर हमें मिल जाएगा फोर और टू कितना root two root two root two तीन बार इंटू करेंगे तो two root two upon pi a, तो हमें देयरफॉर फाइनल आंसर ये लिख दिया जाएगा d two by d x square t equal to pi upon four पर। हाँ देखो ये निकाला, ये कैलकुलेट करते चले गए, फाइनल आंसर आप कहीं भी लिख दीजिए, इधर लास्ट में लिख दो, तो ये निकल के आया eight root two upon pi a, ये हमारा फाइनल आंसर। नंबर 13, ठीक है, इसमें भी पैरामेट्रिक इक्वेशन दिए, दो सवाल हैं इसके अंदर, ये दिया है, ये दिया है, d two by d x square निकालना है दोनों का, तो हम पहले करते हैं सॉल्यूशन किसका, फर्स्ट पार्ट का। चलिए निकालिए डी बाई डी एक्स सबसे पहले, तो इसको लिखो d y over d t और d x over d t.
D upon d t किसका, वाई का, टू ए टी का, upon d upon d t किसका, एक्स का, ए टी स्क्वायर। तो यहीं कर देते हैं हम, आप लोग नीचे करते चल, मैं जगह बचाने के लिए रफ ना करना पड़े बार बार में। तो टू ए टी का डिफ्रेंशिएशन टू ए और यहाँ ए टी स्क्वायर का टू ए टी हो जाएगा, और ये फाइनली बचा हमारा कितना, टू ए से टू कैंसिल हो गया, वन अपॉन टी, ठीक है। यहाँ लिखेंगे again differentiating with respect to किसके, एक्स के, तो ये d two y d x square मिल जाएगा हमें वन अपॉन टी का डिफ्रेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में वन अपॉन टी का, तो इसका डिफ्रेंशिएशन कितना, माइनस वन अपॉन टी और टी का करेंगे तो d t upon d x, और ये माइनस का वन अपॉन टी स्क्वायर, और d t upon d x की वैल्यू यहाँ से नीचे वाली वैल्यू रख देते हैं, कितना, ए टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू ए टी, ठीक है, तो यहाँ रख देंगे one upon two A t, okay. तो देयरफॉर ये मिला d two y d x square, finally इसका answer two a t cube ये, ठीक है। ये देखो कैसे डी वाई डी एक्स निकालना है, d y over d t लिखा हमने, तो d upon d t, y कितना आया है सेकंड वाले पार्ट में, बी टी स्क्वायर, और d अपॉन डी टी और x कितना है ए टी क्यू, ओके। तो ये मिल जाएगा डिफ्रेंशिएशन करके, ये आ गया to B T, T square का टू टी होता है तो टू बी टी लिख दिया, इसका थ्री टी मतलब टी क्यू का होता है थ्री टी स्क्वायर, तो ये आ जाएगा थ्री ए टी स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ कैंसिल आउट टू बी बचेगा और ये थ्री ए टी बचेगा, ठीक है। एक टी से टी कैंसिल आउट कर दिया, इसको दोबारा से डिफ्रेंशिएट कर दो लेकिन एक्स के रेस्पेक्ट में, तो ये आ जाएगा two b upon three a, coefficient है, वन अपॉन टी का डिफ्रेंशिएशन करना है, ठीक है, किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में, वन अपॉन टी का, तो two b upon three a, इसका भी differentiation one upon t square और d t upon d x, तो टू बी माइनस बाहर कर दो, upon three a one upon t square, हाँ d t upon d x की वैल्यू कितनी, ये three a t square, three a t square. तुम तो ऐसे याद कर लो, ये नीचे है तो one upon one upon three a t square, नीचे है तो नीचे रखो, ठीक है। तो ये आ जाएगा सॉल्व करके final answer d two y d x square कितना, माइनस का टू बी है ना, और ये थ्री थ्री या नाइन ए स्क्वायर और टी की पावर फोर, ये ठीक है। ये है हमारा सेकंड ऑर्डर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट।